तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Cricket Line Guru के YouTube चैनल में। भाई Women's Big Bash League अब अपनी आखिरी चरण पे है। लीग स्टेज के लास्ट दो मैचेस और दोनों ही मुकाबले बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पर हॉबार्ट हरिकेन्स और सिडनी थंडर्स दोनों ही भिड़ेंगी चौथी पोजीशन के लिए। भाई डबल हेड मुकाबले होंगे, हॉबार्ट हरिकेन्स एडिलेड स्ट्राइकर्स के साथ मुकाबला करेगी, तो वही सिडनी थंडर्स का मुकाबला Sydney Sixers से होगा। वेल, पॉइंट्स टेबल पे जब हम नजर डालते हैं तो एक चीज साफ नजर आती है कि भैया सिडनी थंडर्स का अभी भी अपर हैंड है और यहां पर अगर वो मुकाबला हारते भी हैं तो हॉबार्ट हरिकेन्स को अपना मुकाबला एक बड़े डिफरेंस से जीतना होगा नेट रन रेट को सुधारने के लिए। तो अभी हाल फिलहाल हम कवर करते हैं Women's Big Bash League का 56th मैच, आखिरी लीग स्टेज मुकाबला Sydney Sixers बनाम सिडनी थंडर्स। वेल, बात करते हैं सिडनी क्रिकेट ग्राउंड की जहां यह मुकाबला हो रहा है। दोस्तों इस सीजन में मात्र एक मैच खेला गया था इस ट्रैक पर। पहले बल्लेबाजी करते हुए मेलबर्न रेनिगेट्स ने 147 रन बनाए थे, जिसके जवाब में सिडनी थंडर्स ने एक सौ इक्यावन रन ठोक डाले थे और उस मुकाबले में टोटल छह विकेट चटके थे। तीन विकेट पेसर्स ने लिए थे और तीन विकेट स्पिनर्स की झोली में गिरे थे। अब इस ट्रैक पर सिडनी थंडर्स ने ऑलरेडी मुकाबला खेल लिया है, तो कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस के मामले में उन्हें अपर हैंड मिल सकता है। लेकिन दोनों टीम्स का अभी तक का सफर कैसा रहा है, आइए नजर डालते हैं head-to-head कंपैरिजन पर। अठारह मुकाबले दोनों टीम्स के बीच हुए हैं, दो मैचेस का रिजल्ट नहीं निकला है। नौ मुकाबले Sydney Sixers के नाम रहे हैं, तो वहीं सिडनी थंडर्स ने सात मैचेस जीते हैं। यानी कि भैया बिग बैश लीग में अभी तक सिक्सर्स का पलड़ा भारी है और वो लास्ट पांच मैचेस में भी नजर आता है। तीन मुकाबले सिक्सर्स के नाम रहे हैं, वहीं दो मैचेस थंडर्स ने जीते हैं। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि इस सीजन में सिडनी थंडर्स ऑलरेडी सिक्सर्स को बयालीस रनों से रौंद चुकी है। अब यहां इस अपकमिंग Contest में क्या Sydney Sixers अपनी हार का बदला ले पाएगी या सिडनी थंडर्स, जिन्हें यह मुकाबला जीतना बेहद जरूरी है एक इजी विन के लिए, क्योंकि यहां पर थंडर अगर मुकाबला जीतती है तो वो सीधे सत्रह अंक के साथ दूसरे नंबर पर आ सकती है। तो चलिए फटाफट से नजर डालते हैं टीम एनालिसिस पे और देखते हैं कि इस अपकमिंग Contest में किस टीम का पलड़ा भारी नजर आता है। Sydney Sixers की बात करें तो Ellyse Perry, Suzie Bates, Ashleigh Gardner, Erin Burns, Matilda Carmichael, Maitland Brown, Jess Kerr, Kate Pelley, Kate Patterson, Lauren Shettle और लिंसी स्मिथ खेलती नजर आ सकती है। दोस्तों इस टीम के की Players आखिर कौन कौन से हैं? भाई टॉप ऑर्डर में आपको एलिस पेरी मिलती हैं जो कि बारह मैचेस में चार सौ चौदह रन बना चुकी हैं और बारह विकेट भी चटका है। हालांकि पिछले मुकाबले में इनकी असरदार पारी देखने को हमें नहीं मिली थी। एशले गार्डनर की बात करें तो तेरह मुकाबलों में इन्होंने सत्रह विकेट तो चटकाए हैं, लेकिन बल्लेबाजी में इनका दम इस बार नजर नहीं आया है। दो सौ अड़सठ रन ही इनके खाते में जुड़े हैं। यहां पर एक चेंज हमें देखने को मिल सकता है दोस्तों लाइनअप में। क्लोई ट्रायन टीम में शामिल हो सकती हैं, जिन्होंने बारह मैचेस में दो सौ सतहत्तर रन बनाए हैं और नौ विकेट चटकाए हैं। As an allrounder she can play a crucial role, as a middle order batter team को सपोर्ट भी कर सकती हैं। वेल, जब हम बात करते हैं ऑलराउंडर की तो यहाँ पे मैटलैंड ब्राउन भी टीम के लिए कारगर साबित हो सकती है। तेरह मुकाबलों में इन्होंने एक सौ इक्यावन रन बनाए हैं और आठ विकेट चटकाए हैं। डिसेंट ऑलराउंडर्स के साथ ये टीम इस पूरे सीजन में खेलती नजर आई है। वहीं लॉरेन शटल टीम के लिए बेहद कारगर गेंदबाज साबित हुई है, जिन्होंने तेरह मैचेस में इक्कीस विकेट अपने खाते में जोड़े हैं और टीम की लीडिंग विकेट टेकर हैं। अब इस टीम को क्या सिडनी थंडर एक बार फिर आसानी से हरा सकती है? क्योंकि भैया टीम में है अटापट्टू, तालिया विल्सन, फीबी लिचफील्ड, जो कि टीम को एक अच्छी शुरुआत देती हैं। अटापट्टू बारह मैचेस में 485 रन बना चुकी हैं और नौ विकेट भी चटका है, तो एज एन ऑलराउंडर इनका प्रदर्शन टीम के लिए बेहद फायदेमंद साबित होगा। टालिया विल्सन की बात करी जाए तो ग्यारह मैचेस में इन्होंने तीन सौ नौ रन बनाए हैं और अटापट्टू का अच्छा साथ दे सकती हैं। वहीं फर्स्ट डाउन आने वाली फीबी लिचफील्ड बारह मैचेस में दो सौ बहत्तर रन बना चुकी है। एक आध मुकाबलों में इनकी पारी बेहद महत्वपूर्ण साबित हुई थी। यहां पर दोस्तों टीम का अगर कोई वीक लिंक नजर आता है तो वो है हीदर नाइट। अपनी एक्सपीरियंस और अपने तबके को मद्देनजर रखते हुए इनका अभी तक का प्रदर्शन सेटिस्फैक्टरी नहीं रहा है। दस मैचेस में दो सौ इक्कीस रन है और पांच विकेट। ये खिलाड़ी अगर अच्छा प्रदर्शन करती हैं तो डेफिनेटली सिडनी थंडर्स को काफी मदद मिल सकती है। दोस्तों अब इस लाइनअप में इस क्रूशियल इंपॉर्टेंट मैच में एक चेंज हमें देखने को मिल सकता है हैना डार्लिंगटन के रूप में, जो कि टीम में वापसी कर सकती है। ग्यारह मुकाबलों में इन्होंने अठारह विकेट चटकाए हैं और इन्हें यहां पर दो गेंदबाजों से अच्छा समर्थन मिल सकता है। लॉरेंस स्मिथ, जो कि लास्ट छह मैचेस में प्लेइंग इलेवन में शामिल हुई थी और नौ विकेट चटका चुकी हैं। वहीं दोस्तों सैमी जो जॉनसन ऐसी खिलाड़ी हैं जिनका ग्राफ ऊपर नीचे जाता रहा है। ब्रिस्बेन हीट के खिलाफ हालांकि इन्होंने पिछले मुकाबले में तीन विकेट चटकाए थे। अब दोस्तों ओवरऑल अगर हम बात करें तो ऑन फील्ड हो या ऑन पेपर, भाई सिडनी थंडर्स जो है वो ज्यादा बैलेंस टीम नजर आती है, ज्यादा फोकस्ड है और जीतने की भी प्रबल दावेदार है। अब दोस्तों आपके लिहाज से इस आखिरी लीग स्टेज मैच का क्या निष्कर्ष निकल सकता है? कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, भैया अपनी जवाब अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करें और ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगे तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।